सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 सरकारी, अर्ध सरकारी और विभिन्न संस्थानों में हो रहे घोटालों का पर्दाफाश करने और आम जनता को घोटाले के प्रति जागरूक करने के लिए अधिनियमित किया गया था।
इस कानून की मदद से कई मामले उजागर हुए और यहाँ तक कि बड़ों को भी अपना बकाया चुकाना पड़ा और उनमें से कुछ को जेल भी जाना पड़ा। जिन लोगों ने सच्चाई को उजागर करने के लिए कानून का इस्तेमाल किया, उन्हें दमनकारी उपायों के अधीन किया गया और कुछ को जान से मारने की धमकी भी मिली। लेकिन हाल के कुछ मामलों में सूचना का अधिकार अंत का साधन बन गया है। सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के तहत जबरन वसूली, ब्लैकमेल करने और धमकी देने के मामले भी सामने आए हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि कुछ लोगों ने ब्रह्मास्त्र जैसे इस नियम का उपयोग करके बहुत प्रेम प्राप्त किया है। आरटीआई से प्राप्त जानकारी की सूचना जिला सूचना अधिकारी को दी जाती है कि किस कारण से और क्या परिणाम निकला। हालांकि ऐसा होता नहीं दिख रहा है। हालांकि प्राप्त जानकारी यह नहीं दर्शाती है कि मामला किस हद तक उजागर हुआ था। आरमोरी तालुका के स्थानीय आरमरी बर्डी क्षेत्र में रहने वाले अरसोडा, वधा, जोगी साखरा के कुछ लोगों ने व्यापक उपयोग करके बिना कोई काम किए एन चांद का जीवन जीकर बड़ी मात्रा में स्थान और धन अर्जित किया है। यह कानून ऐसा लगता है कि इन लोगों का सूचना का अधिकार एक व्यवसाय बन गया है। हालांकि इस गांव के लोगों द्वारा आरटीआई के जरिए कितने मामलों का निपटारा किया गया है, इसका एक भी उदाहरण नहीं है। सूचना का अधिकार सामान्य नागरिक प्रशासन और उनके लिए न्याय पाने के रचनात्मक उद्देश्य के बीच एक कड़ी है। कई मामलों में आरटीआई लगाने की धमकी देकर जबरन वसूली और ब्लैकमेल करने के मामले सामने आ चुके हैं। मुख्य कारण यह है कि इस प्रकार का हथियार बहुत चिंताजनक हो गया है, क्योंकि इसका उपयोग मनी लॉन्ड्रिंग के लिए किया जा रहा है। आरटीआई से जानकारी मिलने के बाद क्या हुआ, इसके प्रति जागरूक होना बहुत जरूरी है। यह सच है कि यदि आम आदमी के लिए कानूनों, नियमों और नीतियों का दुरुपयोग किया जाता है तो न्याय के अधिकार में असमानता होगी, इसलिए ऐसे लुटेरों के खिलाफ कार्रवाई जरूरी है। आरमोरी से INBCN NEWS के लिए हरेंद्र मडावी की रिपोर्ट।